दो बजे में शादी की बात होती है, आप गुमराह कर रहे हैं समाज को। रात में दो बजे में बात नहीं होती है।
हम्म।
रात शादी दिन का चीज़ है। रात किसके लिए होता है? रात चोर, डकैत, बेईमान, भूत पिशाच के लिए होता है। इंसान रात्रि को विश्राम करता है और आप यदि घर में यदि कोई रात को जा रहा है तो समझ लीजिए कि अधिकतर चांस है कि वो गलत काम करने के लिए गया था, अधनग्न अवस्था में पाया गया था स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग।
जी। जी।
और ऐसे लोगों को आप कह रहे हैं कि मैं प्रोटेक्ट कर रहा हूँ, आप समाज को गुमराह कर रहे हैं, आप समाज के नई पीढ़ियों को गुमराह कर रहे हैं और आप एक ऐसे आपराधिक तत्वों का मनोबल बढ़ा रहे हैं कि ज़बरदस्ती लोग घर में घुसेगा।
हम्म।
महिला विकास मंच की बात मैं कर रहा हूँ, यदि आप सचमुच महिलाओं के विकास और उत्थान की बात करते हैं तो आपको मालूम है कि आरती का प्रकरण का मार्केटिंग करने से वो कितनी लड़कियाँ अब शिक्षा लेने से वंचित रह जाएगी।
हम्म।
हर माँ बाप अपने बेटी को उच्च शिक्षा के लिए जब भेजेंगे तो एक बार ज़रूर उनके मन में खौफ होगा कहीं वो आरती न बन।
जी। आरती बन जाए।
जब राजा राम मोहन राय ने सती प्रथा का अंत का जो है सो वकालत किया था, उस टाइम में भी उनको जो है सो बहुत आलोचना सहना पड़ा था।
हम्म। जी।
विधवा विवाह की बात जब आई थी, ईश्वरचंद विद्यासागर ने जब विधवा विवाह और पुनर्विवाह की बात क्या, को किया था, उस टाइम में उनकी भी आलोचना हुई थी।
हम्म।
अभी लोग सस्ती लोकप्रियता बटोरने के लिए कि वही कर रहे हैं कि जो है तुझको जो पसंद वही बात कहेंगे, तुम दिन को यदि रात को हो तो रात कहेंगे, इस सिद्धांत पर काम करते हैं।
हम्म।
मेरा वो चीज़ नहीं है, मैं आरती के चीज़ को नहीं कह रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ कि अब जरूरत आ गई है समाज को सही दिशा दिखाने के लिए। दिन है तो दिन कहिए, रात है तो रात कहिए।
रात है तो रात कहिए। आरती और छोटू की प्रेम कहानी जो अब तक चर्चा का विषय है और ये जो विषय है वो दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है। महिला विकास मंच की वीना मालवी हैं जो आरती के सपोर्ट में बात कर रही हैं। दूसरी तरफ एक शख्स हैं जो पब्लिक डोमेन में आरती आरती को गाली दे रहे हैं और उसके बाद उन वो शख्स को महिला विकास मंच की जो वीना मालवी है वो उन्होंने करारा जवाब दिया है। इस मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ पटना हाई कोर्ट के चर्चित वकील शिवनंदन भारती जी हैं जो इस केस को शुरू से देख रहे हैं और इस पर अपनी प्रतिक्रिया भी दे रहे हैं। सर।
मैं दो तीन बातों पर पहले आप लोगों का ये बताना चाहूँगा, इसमें चूँकि आपका एक जिम्मेदार चैनल है इसीलिए मैं जिम्मेदारी के साथ आपको बता रहा हूँ, चाहे कोई भी पक्ष हो, <clears throat> अपनी सस्ती लोकप्रियता के वजह से एक दूसरे को काउंटर ना करे, नंबर वन।
जी। जी।
नंबर सेकंड, अब जहाँ तक आपने कहा कि कुछ जिन व्यक्ति का आपने नाम लिया कि वो आरती के बारे में अभद्र टिप्पणियाँ किया उन्होंने, इस बात को कोरिलेट किया गया कि उन्होंने जब तब मैंने महिला मंच की जो कुछ वक्ता है, मैं नाम नहीं लेना चाह रहा हूँ, अपनी अपनी व्यक्तिगत है, कुछ लोगों का बयान आया और बयान के क्रम में इन्होंने कहा कि ये एक महिलाओं का अपमान है, इनको एक महिलाओं के पूरे सोसाइटी से जोड़ दिया।
जी। जी। वीना मालवी। जी। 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 जी।
और इस पर मेरा अपना जो दृष्टिकोण है कि आरती के व्यक्तिगत छवि को होल महिला के बारे में अपना जोड़िए।
जी। हम्म।
एक व्यक्तिगत टिप्पणी होती है और व्यक्तिगत टिप्पणी करने का जहाँ तक सवाल है, इस बात में कहीं दोहराई नहीं है कि आदमी को अपनी मर्यादा का ख्याल रखना चाहिए।
जी। हम्म।
अपना आपका जो भी ओपिनियन है, आपका जो राय रखते हैं उसको रखिए, लेकिन संयमित भाषा का उपयोग कीजिए।
हम्म।
क्योंकि माइक पर जब आप बोल रहे हैं तो गाली गलौज ये नहीं होना चाहिए, परंतु आदमी को रिएक्शन देने से आप नहीं रोक सकते हैं।
जी।
उसका जो रिएक्शन है, कोई आदमी ईश्वर की वंदना करते हैं तो संस्कृत में श्लोक करते हैं और कुछ नहीं होता है तो भगवान का बोल बम करके भी देवघर में लोगों को जो है सो पुण्य की प्राप्त होता है।
हम्म।
कोई ज़रूरी नहीं कि मंत्रोच्चारण ही हो, जिसको जितनी ज्ञान है। लेकिन अभी सवाल जो आपने मूल रूप से कहा कि ये पूरी, देखिए हम लोग जिस परिवेश में हम लोग का जन्म हुआ है, हिंदू हो या मुसलमान हो, हम लोगों के घर में जो उस दौर में हुआ करता था दूरदर्शन पे टीवी, तो चैनल पर महाभारत और रामायण के बीच में हम लोगों का परवरिश हुआ है।
जी। हम्म। हम्म। जी।
मुस्लिम दोस्त थे तो हमसे ज़्यादा उनके घर में टीवी हुआ करता था और उससे जा हमसे ज़्यादा श्लोक उसको हुआ करता था।
हम्म।
तो संस्कारिक बात समाज में होती थी और इसीलिए उस संस्कार में हम लोग पले बढ़े हैं।
हम्म। जी।
अब नई पीढ़ी है, बदलाव आ रहा है।
जी। हम्म।
अब यूट्यूब और फेसबुक के माध्यम से उसका मोबाइलिक डेवलपमेंट कहते हैं, उसका मोबाइल के इर्द गिर्द ही उसका माइंड का डेवलपमेंट हो रहा है।
हम्म। हम्म।
तो मोबाइल में के माध्यम से यदि आप कोई बयान आप दे रहे हैं तो उससे समाज को सही डायरेक्शन देने की काम कीजिए।
हम्म। हम्म।
अभी रही बात आरती और छोटू का प्रकरण, सही को सही कहिए, गलत को गलत कहिए।
हम्म।
आप केवल उसमें भी लोग आप लोकप्रिय होंगे।
हम्म।
मैं ये कह रहा हूँ कि न्याय मिले नहीं मिले वो न्यायालय की मामला है, सजा हो फांसी हो ये न्यायालय की बात है, वो कौन मार दिया कौन मरा ये भी न्यायालय का मामला है, इस पर टीका टिप्पणी उचित नहीं है, ये न्यायपालिका का काम है, उस पर रहने दीजिए।
हम्म। हम्म। जी। जी।
रही बात सबसे होशियार मैं ही हूँ, सबसे होशियार वही है, ऐसी कोई बात नहीं है।
जी। हम्म। जी।
यहाँ एक व्यवस्था है देश में, देश में पुलिस की भी उतनी अहमियत है जितने एक वकील की और जितने एक कोर्ट की और जितने एक समाज सेवी की, सबकी इक्वल भूमिका है।
जी। जी।
परंतु आप एक चीज़ जान लीजिए कि यदि कोई भी ऐसा बयान, आप एक चीज़ इस केस में पूरा हुआ है, ये तो सत्य है, एडमिटेड फैक्ट है, both the side has admitted this things, कि आरती ने अपने बॉयफ्रेंड को घर में बुलाया और ये भी admitted fact, both the party has admitted, उसने स्वीकार किया इस बात को, उसी के बयान को कि वो जो है आपत्तिजनक स्थिति में पकड़ी गई, एडमिटेड फैक्ट है।
हम्म। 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 जी। हम्म। जी। हम्म।
तो यदि आप कुकर्म के मार्ग पर यदि कोई आदमी मरता है तो वध और हत्या दो अलग चीज़ है।
हम्म। जी।
रावण का वध हुआ था क्योंकि वो गलत मार्ग पर थे, हत्या नहीं कहा जाएगा कि राम जी ने उनका हत्या किया।
हम्म। हम्म।
तो वध तो हमारे लॉ के पॉइंट से देखिएगा तो मानव वध, सदोष मानव वध और हत्या में अंतर है।
हम्म। हम्म। जी।
उन्होंने यहाँ पर भी कैटेगरी को रखा।
जी।
तो यदि आप कुमार्ग पर हैं और गलत रास्ते में यदि आप मरते हैं या आप किसी के द्वारा मारे जाते हैं तो वध कहलाता है।
हम्म। हम्म। जी।
लेकिन यदि आप सुमार्ग पर यदि आप मारे जाते हैं तो वीर गति को प्राप्त होते हैं, आप शहीद कहलाते हैं।
हम्म। हम्म। शहीद कहलाते
तो एक वध को आप वीर गति की दर्जा नहीं दे सकते हैं।
हम्म। जी।
तो मैं ये पूछ रहा हूँ कि गलत को गलत और सही को सही कहने के लिए अब ज़रूरत है। दरअसल इस पूरे प्रकरण में कुछ लोग इसलिए उतावलेपन में अपना बयान दे रहे हैं, उनको लग रहा है कि लोग उनको बहुत लाइक कर रहे हैं, लेकिन लाइक पर मत जाइएगा, कमेंट पर मत जाइएगा।
हम्म।
एक शराबी दूसरे शराबी को गला लगाता है, एक विद्वान लेकिन दूसरे विद्वान से भड़कता है, अहम की बात आ जाती है।
हम की बात आ जाती है। जी।
तो शराबी की संख्या ये मत समझ लीजिएगा कि एक शराबी दूसरे शराबी को गला लगाए, तो इसमें हमारी और आपकी सामाजिक दायित्व बनता है।
जी।
मेरी बात आपको अच्छी लग रही है, आप समझ रहे हैं, आप अच्छे प्रवृत्ति के हैं, आपको लग रहा है कि आपका संस्कार और मेरा संस्कार मिल रहा है, आपको लग रहा है कि मैं संस्कार समाज को सही दिशा में लेके जा रहा हूँ, तो आप उसमें जाकर जो लोग कर रहे हैं उसको मुंह तोड़ जवाब दीजिए, ताकि इससे क्या होगा कि अपराधी और बुरे प्रवृत्ति के जो लोग हैं उनका मनोबल टूटेगा।
हम्म।
ये आप चुप रह जाते हैं, आप खामोश रह जाते हैं, इससे जो कुछ कुछ ही संख्या में बुरे लोगों की संख्या अभी भी समाज में बहुत कम है, लेकिन हावी ये इसलिए हो जाते हैं कि हम और आप जो बुद्धिजीवी वो लोग हैं वो खामोश हो जाते हैं।
लीन। जी।
आपको अब आवाज़ भी नहीं लगाने की ज़रूरत है, जिंदाबाद करने के लिए रोड पर भी आने की ज़रूरत नहीं है। सोशल मीडिया का ज़माना है, एक लाइक और एक कमेंट से बुरे लोगों को जवाब मिल जाता है। यदि लगता है कि माँ बाप के साथ इनजस्टिस हुआ है, लगता है आपको कि माँ बाप अपनी बेटी को आप, आपको क्या लगता है, आप mahila vikash मंच की बात मैं कर रहा हूँ, यदि आप सचमुच महिलाओं के विकास और उत्थान की बात करते हैं तो आपको मालूम है कि आरती का प्रकरण का मार्केटिंग करने से वो कितनी लड़कियां अब शिक्षा लेने से वंचित रह जाएगी। हर माँ बाप अपने बेटी को उच्च शिक्षा के लिए जब भेजेंगे तो एक बार ज़रूर उनके मन में खौफ होगा कहीं वो आरती न बने।
जी। आरती बन जाए।
और इस चीज़ से आप इनकार नहीं कर सकते हैं, आप बहुत हेरोइक चीज़ करके नहीं कर सकते हैं। तो कोई भी विकास मंच हो, सामाजिक दायित्व की बात हो, तो मैं यही कहूँगा कि हर चीज़ का एक सामाजिक है ना।
जी।
मैं एक वकील हूँ, बाद में मैं एक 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 जिम्मेदार नागरिक हूँ।
हम्म। हम्म। नागरिक हैं।
आप किसी भी संगठन के हो, समाज सेवी हो, कोई व्यक्ति हो जो व्यक्तिगत टिप्पणी करें, वो सबसे परहेज करें, मर्यादित भाषा का इस्तेमाल करें, तो एक समाज को दिशा जाएगा। हमारे और आपके बयान का हर लोग देख रहे हैं। कुछ चंद लोग के बयान और लाइक और कमेंट को पाने के लिए यदि आप, आपको मैं बता दूं, जब आप कोई काम करते हैं तो आलोचना से नहीं घबराना चाहिए। जब राजा राम मोहन राय ने सती प्रथा का अंत का जो है सो वकालत किया था, उस टाइम में भी उनको जो है सो बहुत आलोचना सहना पड़ा था।
जी।
विधवा विवाह की बात जब आई थी, ईश्वरचंद्र विद्यासागर ने जब विधवा विवाह और पुनर्विवाह की बात क्या, को किया था, उस टाइम में उनकी भी आलोचना हुई थी।
हम्म।
तो जब आप समाज को सही दिशा दिखाएंगे, सही दिशा में ले जाएंगे, तो आपकी आलोचक और गाली देने वालों की संख्या ज़्यादा
हम्म। लोग आपका विरोध कर रहे हैं।
ज़्यादा करेंगे।
ज़रूर है क्योंकि आप विपरीत दिशा में बात कर रहे हैं।
जी हम्म।
अभी लोग सस्ती लोकप्रियता बटोरने के लिए कि वही कर रहे हैं कि जो है तुझको जो पसंद वही बात कहेंगे, तुम दिन को यदि रात को हो तो रात कहेंगे।
हम्म।
इस सिद्धांत पर काम करते हैं। मेरा वो चीज़ नहीं है, मैं आरती के चीज़ को नहीं कह रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ कि अब ज़रूरत आ गई है समाज को सही दिशा दिखाने के लिए। दिन है तो दिन कहिए, रात है तो रात कहिए।
रात है तो रात कहिए।
दूसरे को खुश करने के लिए दिन और रात में फ़र्क यदि भूल जाते हैं तो ऐसे शिक्षा पर तौहीनता है, ऐसे ज़िम्मेदारी आप पूर्ण काम नहीं कर रहे हैं तो आप समझ लीजिए कि इस समाज को गुमराह करने वाला कोई भी ऐसा बयान मत दीजिए। ये पब्लिक है, सारे चीज़ों को जान रही है, बड़ी बारीकी से जान रही है। और आरती पर व्यक्तिगत मैं कह रहा हूँ कि वो इतना एडमिटेड पार्ट है, मारना नहीं चाहिए उस परिवार के प्रति मुझे भी गहरी संवेदना है। लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि हत्या और वध में अंतर है, पढ़ लीजिए, कुछ किताबों की दुनिया में जाइए। ये मेरे और कह देने से आप नहीं होगा, इतनी मोटी मोटी बुकों का अध्ययन कीजिए कि हत्या वध में कितना अंतर है।
और बद बद।
आप हत्या और वध में अंतर नहीं समझ रहे, कोई शहीद होने नहीं कोई गया था, वो रात में कुकर्म करने के लिए रात्रि किसके लिए होता है? लोग कहते हैं दो बजे में शादी की बात होती है, आप गुमराह कर रहे हैं समाज को। रात में दो बजे में बात नहीं होती है, रात शादी दिन का चीज़ है। रात किसके लिए होता है? रात चोर डकैत बेईमान भूत पिशाच के लिए होता है। इंसान रात्रि को विश्राम करता है और आप यदि घर में यदि कोई रात को जा रहा है तो समझ लीजिए कि अधिकतर चांस है कि वो गलत काम करने के लिए गया था, अधनग्न अवस्था में पाया गया था स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग।
जी। जी।
और ऐसे लोगों को आप कह रहे हैं कि मैं प्रोटेक्ट कर रहा हूँ, आप समाज को गुमराह कर रहे हैं, आप समाज के नई पीढ़ियों को गुमराह कर रहे हैं और आप एक ऐसे आपराधिक तत्वों का मनोबल बढ़ा रहे हैं कि ज़बरदस्ती लोग घर में घुसेगा।
हम्म।
आपके बयान का ये इम्पैक्ट हमारे समाज पर पड़ेगा।
सर, ये थे हमारे साथ पटना हाई कोर्ट के चर्चित वकील, इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ये हमेशा चर्चा में बने रहते हैं अपने बयान से। और आपकी क्या प्रतिक्रिया है हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आप हमारे फेसबुक पेज पर हैं तो लाइक करिए, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर हैं तो सब्सक्राइब करिए। कैमरे के पीछे केशव हैं और मैं हूं अमान।